हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम रेमेडी के साथ आए हैं। फ्रेंड्स, रेमेडी भी ऐसी जो कि एक फ्रूट है और यह फ्रूट इतना सस्ता है और हर जगह मिल जाता है और यह फ्रूट साल भर में दो बार मिलता है, जो कि है अमरूद। फ्रेंड्स, अगर कोई चीज़ महँगी होती है, हमारे मन में उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है। अमरूद ऐसा फ्रूट है जो कि बहुत ही सस्ता भी है और हर जगह मिल भी आसा, आसानी से जाता है और इसके फ़ायदे तो गजब के हैं। फ्रेंड्स, इसके फल के साथ साथ इसकी पत्तियों से भी बहुत ही लाभ मिलते हैं। अगर हम इसकी पत्तियों को ऐसे ही दो तीन पत्तियों को मॉर्निंग में चबा लेते हैं तो हमारे पेट में इससे बहुत ही, जैसे अगर कोई इन्फेक्शन हुआ हो या अल्सर है या गले में खराश है या मुँह में छाले हैं, दांत के मसूड़ों में दिक्कत है, दांत में कोई प्रॉब्लम है, तो इससे बहुत ही फ़ायदे मिलते हैं क्योंकि इसकी पत्तियाँ एंटीबायोटिक होती हैं। अगर हम इसकी चाय पी लेते हैं सर्दियों के मौसम में एक महीना, तो उससे भी हमें बहुत ही फ़ायदे मिलते हैं क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है और ये हमारे शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, वेट कम करता है और हमारे बॉडी में ब्लड लेवल को बढ़ाता है। और अगर आपको बहुत तेज़ खांसी आ रही है तो इसमें काली मिर्च, थोड़ी सी दालचीनी, काला नमक डालकर इसका काढ़ा बना के पिएँ तो खांसी एकदम गायब हो जाएगी। लेकिन हाँ, इसके साथ साथ आपको पेशेंस रखना होगा और ये अगर हम जैसे दवा के साथ साथ थोड़ी सी परहेज करते हैं वैसे करें तो हमें बहुत ही लाभ देते हैं। तो आज हम आ रहे हैं अमरूद की पत्ती की चाय लेकर, तो चलिए देखें कैसे बनाते हैं चाय।
अमरूद का पेड़ हमें आसपास हर जगह देखने को मिल जाता है। इसमें दो बार फल आते हैं एक साल में और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अमरूद के साथ साथ इसकी पत्तियाँ भी हमें बहुत ही लाभ देती हैं। आइए चलते हैं इसकी चाय बनाते हैं जो कि हमें बहुत ही लाभकारी सिद्ध होंगी। चाय बनाने के लिए चार से पाँच नरम पत्तियों को तोड़ लेंगे और दो कप पानी बॉईल करेंगे, उसमें पत्तियों को अच्छे से धुल कर डाल देंगे। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच चाय का और इन्हें अच्छे से बॉईल करके छान लेंगे। और छान कर हम अगर एक महीने से पी लेते हैं तो हमें बहुत ही फ़ायदा करता है। इससे हमारी बॉडी स्ट्रांग बनती है सर, और सर्दियों में ये बहुत ही सेहतमंद होता है। इससे हमें सर्दी से बचाव मिलता है। इसके, इसको पीने से हमारे गल, गले की सूजन कम होती है और खांसी अगर आ रही हो तो इसमें काली मिर्च और काला नमक डालकर चाय बना के पिएँ तो इससे खांसी ठीक हो जाती है, पाचन तंत्र मज़बूत होता है, शुगर लेवल कंट्रोल करता है। और अगर हम इसे पीते हैं तो इससे हमारे बॉडी में खून का स्तर बढ़ता है और ये हमारी अंदर से आंतरिक शक्ति को मज़बूत बनाती है। और अगर हम एक सर्दी इसे पी के देखें, इसके अनगिनत
अगर आप इसे एक सप्ताह ही पी लेते हैं तो आपको इसके फ़ायदे दिखने लगेंगे। तो अब आइए देखें हम अमरूद से क्या कर सकते हैं। वैसे तो अमरूद सर्दियों में हमें खाने में थोड़ा सा आलस आता है, लेकिन हाँ अगर हम उसे गैस पे भून के खाएँ तो हम आराम से खा भी लेंगे और उससे हमें गले में ठंडा भी नहीं लगेगा, दांत में ठंडा नहीं लगेगा और अगर अच्छे से भून के उसमें काला नमक डाल के खाएँ तो हमें खांसी में भी आराम करता है। और ये डाइजेस्टिव होता है, इससे पेट दर्द आराम होता है और वज़न कंट्रोल होता है। अगर आप इसे अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो 500 ग्राम्स अगर आप पर डे खा लेते हैं मॉर्निंग में तो आपको मेडिसिन लेने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो अब देखें अमरूद को कैसे भूनते हैं और कैसे
में हमें अमरूद खाने में ठंडा ठंडा लगता है तो अगर हम इस अमरूद को भून के खाएँ तो हमें ठंडा भी नहीं लगेगा और इसके फ़ायदे भी हमें ज़्यादा मिलेंगे। अगर हमारा, हमें खांसी आ रही हो तो ये तो मेरा अमरूद थोड़ा पका सा है, आप थोड़ा सा कच्चा अमरूद लें और उन्हें अच्छे से भून लें और गरम ही गरम इसके, इसे काट कर काला नमक या चाट मसाला डालकर खाएँ तो उससे खांसी में बहुत ही फ़ायदे मिलते हैं। वैसे तो अमरूद आप कैसे भी खाएँ, फ़ायदे करते हैं, लेकिन ठंडियों में कभी-कभी खाने का मन नहीं होता है तो ऐसे भून कर खाएँ। इससे पेट साफ़ होता है, पाइल्स में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, ये वज़न घटाने में फ़ायदेमंद होता है। अगर आप शुगर पेशेंट हों, हैं, अगर आप आधा किलो अमरूद डेली खा लेते हैं तो आपको दवा लेने की ज़रूरत।
तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा मेरा ये वीडियो? हम छोटी छोटी सी चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। मेरा, हम लोग का ध्यान कॉस्टली चीज़ों पे और दूर की चीज़ों पे ज़्यादा जाता है। और अगर हम हम अपने आप को पहले से फिट रखें तो हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। में हमारा डाइजेशन ही अगर सही रहे तो हमारी आधी बीमारियाँ तो वैसे ही गायब हो जाती हैं। अमरूद एक ऐसा फल है जो कि पेट को बहुत ही स्वस्थ रखता है। अगर हमारा पेट स्वस्थ है तो हम स्वस्थ खुद भी रहेंगे। तो अगर हम सीजनल फ्रूट या वेजिटेबल्स खाते हैं तो हमें उसके अच्छे फ़ायदे मिलते हैं। ना कि जब हम बगैर सीज़न के जो कि खाद और तमाम केमिकल से उगाए जाते हैं, जो कि कॉस्टली भी मिलते हैं और उनसे हमें कोई लाभ नहीं मिलता। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली ऐसी ही वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।